यहाँ पे अपने को एसयूवी वाला लुक मिल रहा है और उधर जो है ना क्रॉस ओवर वाला लुक, और दोनों ही कार जो है ना यार बिल्कुल सेफेस्ट है अपनी सेगमेंट में। ये जो tata tiago है ना बड़ी स्टाइलिश लगती है, हाइपर स्टाइल व्हील्स मिल रहे हैं, पूरा जो फील आता है ना कॉम्पैक्ट एसयूवी का वो आपको पंच में मिल जाता है। बूट स्पेस में तो यार टाटा पंच बिल्कुल विनर है। तो माइलेज यहाँ पे दोनों के बहुत इंप्रूव हो गए। पूरा का पूरा जो है ना ब्लैक में आपको इंटीरियर मिल जाता है। जो साउंड क्वालिटी है ना मिलने वाली है वो भी बड़ी जबरदस्त। ये जो सेगमेंट है ना यार उसमें बेस्ट इन क्लास अगर बोला जाए तो बिल्कुल गलत नहीं होगा। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं nitin ghule और सामने आप देख रहे हैं अपनी दो सबसे फेवरेट कार। एक तरफ है अपने पास tata tiago की nrg और दूसरे तरफ है अपनी टाटा पंच। अब यार ये दोनों ही जो कार है ना बहुत ज़्यादा डिमांड में आजकल और बहुत ज़्यादा प्यार मिल रहा है आपके साइड से। तो आज अपन इन दोनों कार के बीच में डिटेल कंपैरिजन करने वाले हैं। अगर आप इन दोनों कार्स में से कोई भी लेना चाह रहे हो और तो थोड़ा सा भी कंफ्यूजन है तो ये वीडियो आपके लिए। अगर ये वीडियो आप पूरा देख लेंगे तो आपको दूसरा वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि सारी चीज़ें आज अपन डिटेल में देखने वाले हैं। इंटीरियर, एक्सटीरियर, वॉक अराउंड और इसका जो ऑन रोड प्राइस है, सारी चीज़ें आज मैं डिटेल में आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले प्राइसिंग की बात कर लेते हैं और वेरिएंट की बात कर लेते हैं। tata tiago nrg का ये अपने पास XZ वेरिएंट है, इसके लाइनअप का ये टॉप वेरिएंट है और अपने पास जो टाटा पंच है ये इसका एडवेंचर RHYTM वेरिएंट है। अब ये दोनों वेरिएंट ही अपन ने क्यों चूज़ करें, क्योंकि यार दोनों की जो प्राइसिंग है ना कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा क्लोज है, साथ में बहुत ज़्यादा ये वैल्यू फॉर मनी है, इसीलिए अपन ने ये दो वेरिएंट चूज़ करें। क्योंकि यार देखिए कंपैरिजन करने में कहीं ना कहीं सिमिलैरिटीज़ होनी चाहिए, तो वो इन दोनों में आपको मिल जाएगी। सबसे पहले tiago nrg की अगर प्राइसिंग की बात करें तो ये एक्स शोरूम आपको सात लाख दस हज़ार में आ जाती है। ऑन रोड प्राइस की बात करें तो ये आपको आठ लाख पंद्रह हज़ार में ऑन रोड आ जाती है। अब बात करते हैं Tata Punch adventure rhythm variant की, तो ये एक्स शोरूम आपको सात लाख चौबीस हज़ार में आ जाती है और इसके ऑन रोड प्राइस की बात करें तो ये आपको आठ लाख पैंतीस हज़ार में ऑन रोड आ जाती है। और ये जो प्राइसिंग है ना Balaghat सिटी की ही है और इस वक्त अपन है Sunil automotive Tata showroom Balaghat में। इनकी जो सारी कॉन्टैक्ट डिटेल्स है मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी, तो कॉल करके या विजिट करके आप सारी डिटेल्स ले सकते हैं। तो यहाँ पे अपन डिफरेंस पॉइंट आउट करेंगे। सबसे पहले जो tata tiago nrg है ये यार जो टियागो आती है ना उसी के क्रॉस ओवर एक वेरिएंट है, लेकिन देखने में काफ़ी ज़्यादा ये अट्रैक्टिव लगती है, साथ में इसकी जो कैपेबिलिटीज़ है ना उससे ज़्यादा है। और पंच जो है ये तो यार सभी जानते हैं कि माइक्रो एसयूवी सेगमेंट में आती है और दोनों ही कार जो है ना यार बिल्कुल सेफेस्ट है अपनी सेगमेंट में। फाइव स्टार सेफ्टी रेटिंग मिल जाती है अपने को टाटा पंच में और फोर स्टार सेफ्टी रेटिंग मिल जाती है अपने को tata tiago nrg में। तो चलिए वॉक अराउंड से स्टार्ट करेंगे। प्राइसिंग मैंने आपको बता दी। अब देखिए फ्रंट में अगर देखिए अपन nrg में तो आपको टाटा का लोगो मिल जाता है। ग्रिल की बात करें तो ट्रायरो मिल जाती है, ग्लॉसी नहीं है, मैट में दिया हुआ है। अब फ्रंट में अगर देखिए तो आपको क्रोम की एक स्ट्रिप मिल जाती है। हेडलैम्प्स की अगर बात करें तो देखिए रिफ्लेक्टर बेस्ड हेडलैम्प्स यहाँ मिल जाते हैं। साइड में टर्न सिग्नल्स दिए हैं और नीचे अपने को फॉग लैम्प्स भी मिल जाते हैं। अब देखिए यार स्किड प्लेट भी मिल जाती है आपको सिल्वर सैटिन फिनिश में। और ये जो बम्पर है ना ये एड ऑन होता है nrg में, ये आपको टियागो में नहीं मिलता। देखने में काफ़ी स्पोर्टी ये लगती है। अब इसकी अगर ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो यार 181 mm का इसमें ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है, काफ़ी ज़्यादा कैपेबल बना देता है ये tata tiago nrg को। अब देखिए फ्रंट प्रोफाइल की बात करें अपन टाटा पंच में तो यार रोड प्रेजेंस तो बड़ा ज़बरदस्त है। अब देखिए सबसे पहले सेंटर में आपको मिल जाता है टाटा का लोगो, ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में अपने को ग्रिल मिल जाती है और ये जो है ना स्ट्रिप ब्लैक में मिलती है, इसके ऊपर वाले वेरिएंट में अपने को मिल जाती है क्रोम की। अब देखिए साइड में अपने को टर्न सिग्नल्स मिल जाते हैं, पायलट लैंप और नीचे अपने को रिफ्लेक्टर बेस्ड हेडलैम्प्स मिल जाते हैं। लो बीम हाई बीम ये सिंगल यूनिट काम करेगी और उसके नीचे अगर देखें तो यहाँ पे अपने को फॉग लैंप्स नहीं मिलते इस वेरिएंट में। और ट्राई एरो देखिए बम्पर में आपको मिल जाता है, काफ़ी बढ़िया ये देखने में लगता है। अब इसकी अगर ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें, यार माइक्रो एसयूवी है तो कहीं ना कहीं ग्राउंड क्लियरेंस तो बिल्कुल जस्टिफाई करना चाहिए। तो 187 mm का इसमें अपने को ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है, काफ़ी कैपेबल बनाता है इसको। अब देखिए यहाँ पे फ्रंट प्रोफाइल की बात करें तो कुछ ऐसे लुक्स आते हैं Tata Punch adventure rhythm variant के। और इस साइड अगर अपन देखें तो tata tiago nrg के एक्जेड वेरिएंट के ऐसे कुछ लुक्स आते हैं। अब यार चाबी मैंने आपको नहीं दिखाई, तो punch adventure में अपने को चाबी कैसे मिल जाती है, देखिए यहाँ पे ऐसे कुछ चाबी मिल जाती है, फ्लिप की मिलती है एक, लॉक अनलॉक और फॉलो मी हेडलैम्प, ये तीन मिल जाते हैं और एक फ्लिप की, और दूसरी जो है ना वो नॉर्मल मिल जाती है। तो इसको अपन यहाँ पे रख देते हैं, ये हो गया। अब एक्जेड में अगर देखें एनआरजी के तो अपने को मिल जाती है यार प्रॉपर रिमोट की। अब देखिए यहाँ पे प्रॉपर रिमोट की मिल रही है। फंक्शंस की अगर बात करें तो lock, unlock, follow me headlamp और बूट अनलॉक करने का ऑप्शन मिल जाता है। और इसको अगर मैं क्लिक करता हूँ तो अपने जो ORVM है ना वो भी फोल्ड हो जाते हैं और अनलॉक करने में अनफोल्ड भी हो जाते हैं। तो ये फीचर अपने को यहाँ मिल जाता है, लेकिन पंच के एडवेंचर रिदम में अपने को ये जो फंक्शन है ना ये नहीं मिलता ऑटो फोल्ड वाला। देखिए यहाँ से इसको अगर मैं लॉक करता हूँ तो मिरर अपने फोल्ड नहीं हो रहे हैं। तो ये फंक्शन आपको tata tiago nrg में मिल जाएगा। तो ये एक डिफरेंस तो हो ही गया यहाँ पे। फ्रंट प्रोफाइल कंप्लीट होती है। अब साइड प्रोफाइल में अपन जैसे ही जाते हैं तो देखिए tata tiago nrg के साइड प्रोफाइल में यार जो व्हील्स है ना देखने में बिल्कुल एलॉय व्हील वाला फील आएगा, लेकिन है ये हाइपर स्टाइल व्हील। क्लैडिंग देखिए कितनी बढ़िया मिल रही है, मतलब अपनी जो tata tiago है ना बड़ी स्टाइलिश लगती है। इस साइड से थोड़ा सा डार्क लग रहा है, इस साइड से अपन देखते हैं तो देखिए क्लैडिंग कितनी बढ़िया आपको मिल जाती है। व्हील्स के अगर सेक्शन की बात करें तो यहाँ पे अपने को मिल जाता है one seventy five sixty R fifteen, fifteen inch के यहाँ पे व्हील्स मिल रहे हैं, हाइपर स्टाइल व्हील्स मिल रहे हैं, देखने में काफ़ी ज़्यादा ही अट्रैक्टिव लगते हैं। फ्रंट में डिस्क ब्रेक और रियर में अपने को मिल जाते हैं ड्रम ब्रेक। तो ये इसकी ब्रेकिंग का सेटअप है। ORVM की बात करें तो देखिए ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में मिल जाता है। ये जो ORVM है ना इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल और फोल्डेबल दोनों ऑप्शन मिल जाता है। और यहाँ पे देखिए LED टर्न सिग्नल्स भी मिल जाते हैं। अब अपन बात करें साइड प्रोफाइल में tata punch की, तो इसके जो व्हील्स है ना वो देखते हैं। उससे पहले देखिए क्लैडिंग अंडर द बॉडी पूरी मिल जाती है, पूरा जो फील आता है ना कॉम्पैक्ट एसयूवी का वो आपको पंच में मिल जाता है। व्हील्स के सेक्शन की बात करें तो one eighty five seventy five R fifteen, तो प्रोफाइल ज़्यादा मिलने वाली है आपको tata tiago nrg से, लेकिन दोनों जो व्हील्स है ना 15 इंच के ही हैं। अब यहाँ पे स्टील रिम्स मिल रहे हैं, लेकिन यार देखने में इतने ज़्यादा ही अट्रैक्टिव लगते हैं क्योंकि अपने को ग्लॉसी ब्लैक फिनिश के यहाँ पे अपने को व्हील कवर मिल जाते हैं। तो यार कितना मस्त लुक आ रहा है ना। तो चलिए ये हो गया, तो दोनों साइड के अपन ने देख लिए, साइड प्रोफाइल कंप्लीट होती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं साइड बाय साइड कहीं ना कहीं टाटा पंच थोड़ी सी हाइट इससे ज़्यादा लगती है, क्योंकि इसकी जो हाइट है ना वो tata tiago nrg से ज़्यादा ही है। अब यहाँ से अपने साइड प्रोफाइल कंप्लीट होती है।
अब देखिए वॉक अराउंड में अपन इस साइड से भी देख लेते हैं। अब यहाँ पे अपने को रिमोट की मिल रही है तो साथ में अपने को रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाता है tata tiago nrg में। तो कीलेस एंट्री का ऑप्शन यहाँ पे मिल रहा है। अंदर पुश स्टार्ट स्टॉप का बटन भी मिलेगा, पक्की बात है। तो ये एक्स्ट्रा मिल जाता है जो अपने को टाटा पंच में नहीं मिलता, क्योंकि वहाँ पे अपने को नॉर्मल फ्लिप की मिल जाती है। तो साइड प्रोफाइल अपनी कंप्लीट होती है। ऊपर रूफ रेल्स भी मिल रहे हैं यार, एक्जेड वेरिएंट में ज़बरदस्त लुक आते हैं और ऊपर अपने को डुअल टोन का भी ऑप्शन इसमें मिल जाता है। तो लुक्स के मामले में तो यार दोनों ही जो कार है ना बड़ी अट्रैक्टिव लगती है। अब रियर प्रोफाइल के साइड में चलते हैं तो tata tiago nrg जो है ना, अब यार डायमेंशंस की मैं यहाँ पे बात नहीं करूँगा, दोनों अंडर फोर मीटर कार है। अगर आपको इसका डिटेल वॉक अराउंड देखना है तो मेरे चैनल में मिल जाएगा और मैं आई बटन में भी दे दूंगा, तो वहाँ से आप जो डिटेल वॉक अराउंड है ना वो देख सकते हैं। सबसे पहले tata tiago nrg का रियर प्रोफाइल देखते हैं। ऊपर अपने को हाई माउंट स्टॉप लैम्प मिल जाता है, रियर डिफॉगर, वाइपर, सारे के सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। सेंटर पर टाटा का लोगो, टियागो की बैजिंग और एनआरजी की बैजिंग मिल जाती है। अब टेल लैम्प्स की अगर बात करें तो देखिए पूरा का पूरा आपको हेलोजन सेटअप ही मिल रहा है, ब्रेक लैम्प्स, टर्न सिग्नल्स और रिवर्स पार्किंग लैंप यहाँ पे मिल जाता है। अब नीचे अगर देखें तो अपने को एक रिक्वेस्ट सेंसर भी मिल जाता है और उसके नीचे मिल जाता है अपने को रियर व्यू कैमरा। तो रियर व्यू कैमरा भी यहाँ पे मिल रहा है और दो मिल जाते हैं अपने को रियर पार्किंग सेंसर्स। नीचे स्किड प्लेट भी दी हुई है और रियर प्रोफाइल से देखें तो कुछ ऐसे लुक्स आते हैं अपने tata tiago nrg के, मस्त सी लगती है यार। मतलब जो नॉर्मल टियागो है ना उसके बाद अगर इसको आप देखोगे तो बिल्कुल अलग ही फील होगा आपको। अब चलते हैं टाटा पंच के साइड में, तो यहाँ पे देखिए हाई माउंट स्टॉप लैम्प यहाँ पे मिल जाता है, डिफॉगर और वाइपर आपको एडवेंचर RHYTM में नहीं मिलेगा। सेंटर में टाटा का लोगो मिल जाता है, रियर व्यू कैमरा भी मिल जाता है क्योंकि ये RHYTM वेरिएंट है। पंच की बोल्ड बैजिंग मिल जाती है। नीचे दो आपको मिल जाते हैं रिवर्स पार्किंग सेंसर्स और नीचे उसके नीचे आपको मिल जाता है रियर पार्किंग जो आपके लैम्प्स है ना वो मिल जाते हैं। टेल लैम्प्स की बात करें तो पूरा हेलोजन सेटअप यहाँ पे भी दिया हुआ है, ब्रेक लैम्प, टर्न सिग्नल्स और रिवर्स पार्किंग लैम्प नीचे मिल जाता है। दो रिफ्लेक्टर मिल जाते हैं। साइड में आपको ट्राई एरो का जो डिज़ाइन है बड़ा मस्त सा लगता है। तो रियर प्रोफाइल से देखें तो कुछ ऐसे लुक्स आते हैं टाटा पंच के एडवेंचर RHYTM वेरिएंट में। अब एक ही फ्रेम में अगर अपन दोनों को देखते हैं तो रियर प्रोफाइल से देखें तो दोनों गाड़ी के कुछ ऐसे लुक्स अपने को देखने को मिल जाते हैं, दोनों ही काफ़ी अट्रैक्टिव हैं। अब अपनी अपनी पसंद है कि यार आपको कौन सा, थोड़ा ऊंची ऊंची सी तो यार पंच मुझे बिल्कुल लग रही है, लेकिन एनआरजी भी कहीं से कम नहीं लग रही। तो रियर प्रोफाइल कंप्लीट होती है। अब बात कर लेते हैं इसके बूट स्पेस की। तो यहाँ से मैंने क्लिक किया, अच्छा चाबी सामने रखी हुई है क्योंकि अपने को रिमोट की मिल जाती है तो इसको अपने को साथ में रखना पड़ेगा। तो ये देखिए इसको अपन रख लेते हैं साथ में। तो बूट स्पेस ओपन करने के लिए अब देखिए यहाँ से मैंने जैसे ही क्लिक किया तो बूट स्पेस ओपन हो जाएगा। अब बूट स्पेस की बात करें तो पार्सल ट्रे भी यहाँ पे अपने को मिल रहा है। अब अंदर अगर देखें तो यार 242 लीटर का, मतलब 242 लीटर का बूट स्पेस मिल रहा है, काफ़ी बढ़िया है इस सेगमेंट के हिसाब से। और साइड में एक हुक मिल जाता है इधर तीन केजी के साथ में, और इधर भी मिल जाता है, मतलब दो हुक्स मिल जाते हैं। और इसके नीचे मिल जाता है अपने को स्पेयर व्हील। तो इसका जो सेक्शन है वो मिल जाता है अपने को कहाँ पे दिया हुआ है, ये आर थर्टीन, मतलब लो स्पीड का यहाँ पे नॉर्मल स्टील रिम मिल जाता है। ऊपर मिल जाती है क्लैडिंग और यहाँ से इसको कर देते हैं बंद।
तो ये हो गया। अब चलते हैं पंच के साइड में और देखते हैं वहाँ पे कितना बूट स्पेस मिल जाता है। तो इसको अपन यहाँ पे भी अपने को रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाता है। चाबी दोबारा से अपने पास सामने ही रखी है, तो इसकी भी चाबी अपने को चाहिए रहेगी क्योंकि सेंसर एक्टिवेट होते हैं उससे। तो ये चाबी जो है मैंने अपने पॉकेट में रख ली। तो देखिए रिक्वेस्ट सेंसर को अपन क्लिक करते हैं, तो ये क्लिक किया अपन ने रिक्वेस्ट सेंसर और ये हो गया बूट स्पेस ओपन। तो देखिए पार्सल ट्रे यहाँ पे भी अपने को मिल रहा है। और बूट स्पेस की बात करें तो यार यहाँ पे एक एज मिल जाता है टाटा पंच को, तीन सौ छियासठ लीटर का बूट स्पेस मिल जाता है, काफ़ी बड़ा है और काफ़ी डीप यहाँ पे स्पेस मिलने वाला है। हुक इधर भी मिल रहा है और इधर भी हुक मिल जाता है, दोनों जो है एक के जी वाले हैं और उधर अपने को मिल रहे थे थ्री के जी वाले। साइड में टायर पंचर रिपेयर किट भी मिल जाती है, मतलब टायर मोबिलिटी किट। और इसके अगर स्पेयर व्हील की बात करें तो इसके नीचे मिल जाता है। सेक्शन की अगर बात करें तो 15 इंच का ही यहाँ पे अपने को स्पेयर व्हील मिल जाता है। वहाँ पे लो स्पीड का टायर दिया हुआ है, दो साइज़ कम का दिया है, लेकिन यहाँ पे सेम साइज़ का अपने को स्टील रिम मिल जाता है। तो इतना कुछ मिल जाता है। बूट स्पेस में तो यार टाटा पंच बिल्कुल विनर है, क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा बूट स्पेस मिलने वाला है कंपेयर अगर करें अपन tata tiago nrg से। तो चलिए ऊपर क्लैडिंग वगैरह सब मिल जाता है, तो इसको अपन नीचे करते हैं और यहाँ से करते हैं इसे बंद। अब दोनों साइड की अपनी जो रियर प्रोफाइल है कंप्लीट होती है। अब साइड में अगर अपन जाते हैं तो अपने को मिल जाता है फ्यूल फिलर कैप। अब फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात करें तो इसमें अपने को 35 लीटर का मिल जाता है फ्यूल टैंक, माइलेज मैं बाद में बताता हूँ। और पंच की अगर बात करें तो यहाँ पे अपने को मिल जाता है 37 लीटर का फ्यूल टैंक। और दोनों के ही जो माइलेज है ना यार, बी एस 6.2 के जो अपग्रेड आया ना उसके बाद में माइलेज बहुत ज़्यादा इंप्रूव हो गया है। 20 से 21 की एम पी एल का ए आर आई क्लेम्ड माइलेज मिल जाता है, तो काफ़ी इंप्रूव हो गया है। साथ में जो रिफाइनमेंट है ना दोनों के इंजन में वो भी बहुत ज़बरदस्त हो गया है, तो माइलेज यहाँ पे दोनों के बहुत इंप्रूव हो गए। इससे ज़्यादा कभी माइलेज इसके जो ओनर्स है ना वो इससे निकाल लेते हैं। तो वॉक अराउंड अपन ने सारी चीज़ें देख ली है। अब चलते हैं nrg के अंदर इंटीरियर देखते हैं, उसके बाद अपन देखेंगे टाटा पंच का। तो अपने पास चाबी है, रिक्वेस्ट सेंसर अपन ने क्लिक किया और अपने जो ओ आर वी एम है वो भी अनफोल्ड हो गए। डोर पैनल की अगर बात करें, पूरा का पूरा जो है ना ब्लैक में आपको इंटीरियर मिल जाता है, तो ये यार पर्सनली मुझे बहुत बढ़िया लगता है। अब देखिए डोर पैनल में चारों पावर विंडो के बटन, O R V M control और फोल्ड करने के लिए बटन, नीचे बॉटल होल्डर और स्पीकर का ग्रिल। स्पीकर्स इसमें आपको टोटल चार मिल जाते हैं और दो मिल जाते हैं ट्विटर्स। तो ये इसके साउंड का सेटअप है, बड़ा ज़बरदस्त है यार साउंड का सेटअप। अब डोर जो है ना जैसे ही आप खोलेंगे ना तो समझ में आ जाएगा कि बिल्ड क्वालिटी इतनी तगड़ी क्यों है। सीट्स की बात करें तो पूरी फैब्रिक अपहोल्स्ट्री मिल रही है, हाइट एडजस्टमेंट का भी ऑप्शन मिल जाता है, दोनों जो अपने हेडरेस्ट है वो भी एडजस्टेबल मिल जाते हैं। तो अंदर अपन चलते हैं और देखते हैं क्या क्या फीचर्स मिल जाते हैं इस वेरिएंट में। सबसे पहले इसकी जो चाबी है वो तो मैंने आपको दिखाई दी है, तो इसको अपन रख देते हैं यहाँ पे और गेट को अपन कर देते हैं बंद। तो ये हो गया। अब कार को अपन ऑन कर लेते हैं, टीटी को बंद कर देते हैं, जिससे जो रिफाइनमेंट है ना वो भी चेक हो जाएगा। तो इसको जैसे ही अपन प्रेस करते हैं क्लच और ये पुश स्टार्ट स्टॉप का बटन मिल जाता है। तो ये देखिए यहाँ पे अपनी कार जो है ना स्टार्ट हो गई है, एसी को अपन ऑन कर लेते हैं। तो यार इंटीरियर जो है ना पूरा ब्लैक यहाँ पे मिलने वाला है। सीट को थोड़ा पीछे कर लेते हैं जिससे सारा व्यू एकदम क्लियर हो जाएगा। स्टीयरिंग व्हील की बात करें सबसे पहले तो देखिए डी कट शेप में मिल जाता है। अब स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स भी मिल जाते हैं टेलीफोनिक के और अपने जो मल्टीमीडिया है उसके कंट्रोल्स। सेंटर में टाटा का लोगो और इसके अगर एडजस्टमेंट की बात करें तो देखिए यहाँ पे टिल्ट मिल जाता है, टेलीस्कोपिक ऑप्शन यहाँ पे नहीं मिलता आपको। लेफ्ट साइड में अगर देखें तो वाइपर के कंट्रोल्स और राइट साइड में अगर देखें तो हेडलैम्प्स के कंट्रोल मिल जाते हैं। अब एमआईडी की बात करें तो देखिए यहाँ पे पूरा का पूरा डिजिटल मिल जाता है। लेफ्ट साइड में आपको टैकोमीटर मिल जाता है, सेंटर में एमआईडी और राइट साइड में फ्यूल गेज और टेम्परेचर गेज। अब यहाँ पे क्या क्या मिल जाता है अपने को, देखिए ट्रिप ए में यार ट्वेंटी मतलब लगभग ट्वेंटी का माइलेज था। अभी गाड़ी जो है ना आइडल कंडीशन में मैंने ऑन रखी थी तो 19.4 दिखा रहा था, तो माइलेज भी ज़बरदस्त है। Trip A, trip B, odometer, range दिखा रहा है, तो इतने कुछ फीचर्स मिल जाते हैं। सेंटर कंसोल की बात करें, डैशबोर्ड की बात करें तो यार देखिए ये पूरा ग्रेनी फॉर्म में दिया हुआ है। अब सेंटर में अपने को हरमन पावर्ड सेवन इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल जाता है। अब ये कनेक्ट करता है एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले को, तो काफ़ी बढ़िया इसमें आपको जो साउंड क्वालिटी ना मिलने वाली है वो भी बड़ी ज़बरदस्त, मतलब प्रीमियम क्वालिटी की बोल सकते हैं। ऊपर एसी वेंट्स मिल जाते हैं, नीचे हैजार्ड का बटन मिल जाता है, सेंटर में हैजार्ड का बटन मिल जाता है। अब नीचे अगर देखें तो फिजिकल कंट्रोल्स मिल जाते हैं, पुश स्टार्ट स्टॉप का बटन मिल जाता है और उसके नीचे अगर देखें तो अपने को मैनुअल एसी के कंट्रोल्स मिल जाते हैं। और इधर क्या दिया हुआ है, ट्वेल्व वोल्ट का पावर सॉकेट और यूएसबी कनेक्टिविटी। नीचे यहाँ पे अगर देखें तो फ़ोन वगैरह रखने के लिए थोड़ा स्पेस मिल जाता है। फाइव स्पीड का मैनुअल गियर बॉक्स मिल जाता है। अब रिवर्स कैमरे की अगर क्वालिटी की बात करें तो वो अपन देख लेते हैं, तो ये देखिए काफ़ी बढ़िया क्वालिटी मिल जाती है रिवर्स कैमरे की भी। और ये जो है बिल्कुल डायनामिक गाइडलाइन के साथ में भी आता है। अब पीछे कप होल्डर्स मिल जाते हैं, हैंड ब्रेक मिल जाता है क्रोम टिप के साथ में। और इधर अगर देखें तो अपने को मिल जाता है ग्लव बॉक्स, काफ़ी बढ़िया है, काफ़ी डीप है। और ये जो है ना कोल्ड ग्लव बॉक्स है, काफ़ी बढ़िया ये लग रहा है। तो चलिए ये सारी चीज़ें हो गई। डैशबोर्ड काफ़ी बढ़िया लग रहा है। अब ऊपर अगर देखें तो अपने को यहाँ पे टिकट होल्डर मिल जाता है, सेंटर में आईआरवीएम जो कि आप day and night manually adjust कर सकते हैं, और यहाँ पे वैनिटी मिरर भी मिल जाता है। तो इतना कुछ फीचर्स मिल जाता है अपने को। और साथ में इसके अगर सेफ्टी फीचर्स की बात करें तो इसमें आपको दो एयरबैग मिल जाते हैं फ्रंट में, एबीएस मिल जाता है, ईबीडी मिल जाता है। तो यार सेफ्टी फीचर्स तो बड़े ज़बरदस्त है। अब देखिए अंडर थाई सपोर्ट की बात करें तो काफ़ी कंफर्टेबल सीट्स है अपनी tata tiago nrg की। तो चलिए इसको अपन करते हैं बंद। अब चलते हैं टाटा पंच के साइड में और देखते हैं वहाँ पे अपने को क्या क्या फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। तो मुझे लगता है सारे फीचर्स मैंने आपको बता दिए। नीचे तीन पेडल्स मिल जाते हैं एबीसी पैटर्न में और यहाँ पे एक डेड पेडल भी मिल जाता है बिल्कुल। तो चलिए अब उधर चलते हैं अपन, अब देखते हैं वहाँ पे क्या क्या फीचर्स मिल जाते हैं। यहाँ की हाँ सारी चीज़ें देख लिए। अब रियर सीट को अपन बाद में देखते हैं, पहले उधर के फीचर्स देख लेते हैं अपन। तो देखिए यहाँ पे रिक्वेस्ट सेंसर नहीं मिलता क्योंकि अपने को रिमोट की नहीं मिलती यहाँ पे। सबसे पहले डोर पैनल की बात करें तो देखिए डुअल टोन में मिल जाता है, चारों पावर विंडो के बटन मिल जाते हैं ORVM control करने के लिए। फोल्ड यहाँ से नहीं होता ये। नीचे बॉटल होल्डर और यहाँ पे अपने को एक डेडिकेटेड अम्ब्रेला होल्डर भी मिल जाता है, तो ये एडिशनल है। नीचे स्पीकर का ग्रिल, टोटल इसमें आपको चार स्पीकर्स मिल जाते हैं। अब सीट्स की बात करें तो फैब्रिक अपहोल्स्ट्री है, काफ़ी बढ़िया सीट है, काफ़ी कंफर्टेबल है, लेकिन हाइट एडजस्टमेंट का ऑप्शन यहाँ नहीं मिलता। एडजस्टेबल अपने हेडरेस्ट मिल जाते हैं। अब अंदर अपन बैठ के देख लेते हैं कि यहाँ पे अपने को क्या क्या फीचर्स मिल जाते हैं टाटा पंच के एडवेंचर रिदम वेरिएंट में। रिदम में यार आपको काफ़ी वैल्यू फॉर मनी जो फीचर्स है ना वो मिल जाते हैं। टीटी को अपन बंद कर देते हैं। अब सबसे पहले इसके जो क्लस्टर है उसको ऑन करके मैं दिखा देता हूँ, तो उसके लिए अपने को चाहिए रहेगी चाबी। तो यहाँ पे चाबी मैं लगा देता हूँ और क्लस्टर ऑन करके देख लेते हैं। देखिए ऐसा कुछ वेलकम करता है instrument cluster. Digital plus analogue दोनों फॉर्म में दिया हुआ है और ये जो है ना आपको बहुत पसंद आने वाला है, क्योंकि यार कहीं ना कहीं एनालॉग जो मीटर्स होते हैं ना मुझे पर्सनली बहुत अच्छे लगते हैं। आपको कैसे लगते हैं प्लीज़ आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो ये हो गया। अब सबसे पहले स्टीयरिंग व्हील की बात करें तो डी कट शेप में दिया हुआ है। स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स भी मिल रहे हैं आपको जो टेलीफोनिक है और मल्टीमीडिया के, और अपने को सेंटर में मिल जाता है टाटा का लोगो। इसके एडजस्टमेंट की बात करें तो ये टिल्ट मिल जाता है, टेलीस्कोपिक ऑप्शन यहाँ नहीं दिया हुआ है। लेफ्ट साइड में अगर देखें तो अपने वाइपर के कंट्रोल्स मिल जाते हैं और राइट साइड में अगर देखें तो अपने हेडलैम्प्स के कंट्रोल मिल जाते हैं। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में क्या क्या मिल जाता है, लेफ्ट साइड में टैकोमीटर दिया हुआ है, सेंटर में एमआईडी है और राइट साइड में अपना स्पीडोमीटर मिल जाता है। यहाँ देखिए फ्यूल गेज दिखा रहा है, एवरेज दिखा रहा है, नीचे अपने को इंस्टेंट फ्यूल इकोनॉमी दिखा रहा है। ट्रिप पे देखिए यार, यहाँ पे भी माइलेज जो इम्प्रूव वाली बात मैंने बोली थी ना, बिल्कुल जस्टिफाई होती है। 20.8 के एम का माइलेज ही दिखा रहा है, मतलब इससे ज़्यादा कभी माइलेज आप इससे निकाल सकते हैं, पक्की बात है। देखिए ट्रिप ए, ट्रिप बी, अब यहाँ पर रेंज दिखा रहा है, तो इतने कुछ फीचर्स यहाँ मिल जाते हैं। अब सेंटर कंसोल की बात करें, डैशबोर्ड की बात करें तो यहाँ पे अपने को फ्लोटिंग स्टाइल में इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल जाता है। दोनों के दोनों ही हरमन पावर्ड है, लेकिन ये फ्लोटिंग स्टाइल में है। सेम इसमें आपको एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले की कनेक्टिविटी मिल जाती है। रिवर्स पार्किंग कैमरा इस वेरिएंट में आपको मिल जाता है, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ, तो बने रहिए यार, काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रहने वाला है ये वीडियो। यार वीडियो थोड़ा लंबा हो जाए लेकिन सारी चीज़ें आज अपन डिटेल में देखने वाले हैं, तो एंड तक आप बने रहिए। अब देखिए नीचे एसी वेंट्स मिल जाते हैं, हैजार्ड का बटन, और उसके नीचे अपन आते हैं तो यहाँ पे मैनुअल एसी कंट्रोल्स मिल जाते हैं। लेकिन ये जो कंट्रोल्स है ना यार, देखने में कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा प्रीमियम लगते हैं मुझे पर्सनली। आपको क्या लगता है आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। नीचे 12 वोल्ट का पावर सॉकेट, यूएसबी कनेक्टिविटी है और उसके नीचे अगर देखें तो यहाँ पे जो स्पेस है ना वो डीप भी दिया हुआ है और ज़्यादा बड़ा स्पेस दिया हुआ है। अब 5 स्पीड का मैनुअल गियर बॉक्स मिल जाता है, सेम इसमें आपको एएमटी भी मिल जाता है। रिवर्स कैमरे की क्वालिटी की बात करें तो देखिए काफ़ी बढ़िया क्वालिटी यहाँ पे भी अपने को मिल रही है और ये जो है बिल्कुल डायनामिक गाइडलाइन के साथ में आता है। पीछे अपन आते हैं तो यहाँ पे कप होल्डर्स मिल जाते हैं, हैंड ब्रेक मिल जाता है।
और इधर अपन आते हैं तो अपने को मिल जाता है ग्लव बॉक्स, और साइज़ देखिए काफ़ी बढ़िया ग्लव बॉक्स यहाँ पे मिल जाता है अपने को। ऊपर आते हैं तो अपने को यहाँ पे देखिए टिकट होल्डर मिल जाता है, सेंटर में आईआरवीएम जो डे नाइट एडजस्ट कर सकते हैं आप मैनुअली, कैबिन लाइट, माइक, और इधर अगर देखें तो वैनिटी मिरर भी मिल जाता है। तो काफ़ी बढ़िया फीचर्स मिल जाते हैं टाटा पंच के एडवेंचर रिदम वेरिएंट में भी। अब सेफ्टी फीचर्स की बात करते हैं तो यहाँ पे भी दो एयरबैग्स मिल रहे हैं, एबीएस मिल रहा है, ईबीडी मिल रहा है और फाइव स्टार भी मिल रहे हैं यहाँ पे सेफ्टी के लिए। अब सीट्स की बात करें तो देखिए अंडर थाई सपोर्ट काफ़ी बढ़िया है और लॉन्ग ड्राइव्स में काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल रहने वाली टाटा पंच की ये सीट्स, और दोनों ही सीट्स जो है ना यार काफ़ी कंफर्टेबल है, उसमें कोई इशू नहीं है। नीचे अगर देखें तो तीन पेडल्स और यहाँ पे जो डेड पेडल है वो भी मिल जाता है। तो चलिए फ्रंट की सारी चीज़ें देख लिए, अब चलते हैं रियर सीट में और देखते हैं वहाँ पे कितना कंफर्ट मिल जाता है। तो इसको मैं कर लेता हूँ एडजस्ट अपने हाइट के अकॉर्डिंग, तो ये हो गई एडजस्ट। चाबी को अपन करते हैं बंद और चलते हैं अब रियर सीट में। सबसे पहले टाटा पंच ही देख लेते हैं क्योंकि अपन इसी में बैठे हुए हैं। अच्छा, यहाँ पे ये रह गया आइडियल स्टार्ट स्टॉप का बटन हो गया और साइड में सिटी और इको मोड का बटन, तो ये मेरे से रह गया था। तो चलिए अब रियर सीट में चलते हैं। ये देखिए यहाँ से ये ओपन हो जाएगा। रियर सीट में अगर देखें तो डोर पैनल की पहले बात करते हैं। पावर विंडो का बटन मिल जाता है, नीचे बॉटल होल्डर और स्पीकर का ग्रिल। अब सीट्स देखिए, माइक्रो एसयूवी है यार, बाहर से जितनी ज़बरदस्त लगती है ना उतना ही स्पेस अपने को अंदर भी मिलने वाला है। काफ़ी वाइड सीट्स मिल जाती है। अपने जो हेडरेस्ट है ना वो अपने को फिक्स्ड मिल जाते हैं। अब अंदर अपन बैठ के देख लेते हैं कि कितना स्पेस मिल जाता है। तो देखिए काफ़ी बढ़िया मुझे लेग रूम मिल रहा है। मेरी जो हाइट है फाइव नाइन है और ये जो सीट है ना एडजस्ट है। तो अब अंडर थाई सपोर्ट की बात करें तो यार वो तो बहुत ज़बरदस्त मिल रहा है। मतलब ये जो सेगमेंट है ना यार उसमें बेस्ट इन क्लास अगर बोला जाए तो बिल्कुल गलत नहीं होगा। सीट काफ़ी वाइड है, तीन पैसेंजर इजीली बैठ के ट्रैवल कर सकते हैं। नीचे अगर देखें तो हम्प नहीं मिलता आपको, तो ये काफ़ी बढ़िया चीज़ एकदम फ्लैट दिया हुआ है। अब रियर सीट से फ्रंट डैशबोर्ड कुछ ऐसा दिखता है टाटा पंच के एडवेंचर रिदम वेरिएंट का। तो फीचर्स देखिए यार काफ़ी बढ़िया मिल रहे हैं। तो चलते हैं अब अपन tata tiago nrg के रियर सीट्स में और वहाँ पर देखते हैं कितना स्पेस मिल जाता है। तो सीट वहाँ पे पहले एडजस्ट करनी पड़ेगी, तो वो अपन पहले कर लेते हैं, उसके बाद रियर सीट में चलते हैं। तो ये देखिए इसको पहले एडजस्ट करते हैं, तो ये हो गई मेरे हाइट के अकॉर्डिंग एडजस्ट। अब चलते हैं रियर सीट में। ये देखिए यार यहाँ पे भी ग्लॉसी ब्लैक फिनिश दिया, मतलब डिटेलिंग का काफ़ी ध्यान रखा हुआ है। अब डोर पैनल की बात करें तो पावर विंडो का बटन, नीचे बॉटल होल्डर और स्पीकर का ग्रिल। अब सीट्स की देखिए बात करें अपन तो देखिए काफ़ी वाइड सीट्स मिल जाती है। हेडरेस्ट अपने जो है वो भी फिक्स्ड यहाँ पे भी मिल रहा है और अंदर अपन बैठ के देख लेते हैं कि कितना स्पेस मिल जाता है। अब यार पंच की बात करें ना तो माइक्रो एसयूवी वाला जो सेगमेंट है उसमें थोड़ा सा उठा उठा सा लगता है, मतलब थोड़े से हाई पे आप बैठते हैं। और यहाँ पे अगर देखें ना तो जो हैचबैक वाला प्रॉपर जो फील है ना वो आने वाला है। लेकिन सीट्स की बात करें काफ़ी कंफर्टेबल सीट्स है। अब इस सेगमेंट की बात करें ना यार उसमें आपको जो tata tiago की सीट्स है ना सबसे ज़्यादा कंफर्टेबल मिलने वाली है। आपको क्या लगता है आप मुझे प्लीज़ बताइएगा। अब देखिए यहाँ पे लेग रूम काफ़ी बढ़िया मिल रहा है, मेरे हाइट के अकॉर्डिंग एडजस्ट है। और सीट की बात करें तो तीन पैसेंजर यहाँ पे भी इजीली बैठ जाएंगे। यहाँ पे माइनर से आपको हम्प मिल जाता है, एक बॉटल होल्डर मिल जाता है और रियर सीट से फ्रंट डैशबोर्ड कुछ ऐसा दिखता है tata tiago nrg के एक्जेड वेरिएंट का। तो फीचर्स यहाँ पे भी ज़बरदस्त मिल रहे हैं और पंच में भी मिल रहे हैं। तो चलिए ये देखिए लैंप यहाँ पे आपको मिल जाता है जो कि एलईडी है। तो चलते हैं अब रियर सीट की सारी चीज़ें हो गई, अब चलते हैं इसके इंजन की बात करते हैं। तो इंटीरियर और एक्सटीरियर सारी चीज़ें अपन ने देख ली है, अब बात कर लेते हैं इंजन की। तो यार दोनों ही अपनी कार है ना, इसमें अपने को 1.2 लीटर का नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन मिल जाता है और दोनों जो है ना थ्री सिलेंडर है। अब पावर की अगर बात करें तो लगभग इसमें पिचासी से छियासी बी एच पी का पावर मिल जाता है दोनों ही कार में और पावर जो है ना काफ़ी बढ़िया फील होने वाला है दोनों कार में और साथ में 113 एन एम का टॉर्क भी मिल जाता है। माइलेज मैंने बताया आपको पहले से काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हो गया है, तो यार उसकी तो कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए मुझे लगता है सारी चीज़ें अपन ने कवर कर ली है इस वीडियो में। अगर कुछ रह गया होगा ना तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो अब इसकी जो प्राइसिंग है वो मैं आपको एक और बार बता देता हूँ। एक्स शोरूम प्राइस की बात करें, इस बार अपन टाटा पंच की बात कर लेते हैं तो ये आपको सात लाख चौबीस हज़ार में एक्स शोरूम आ जाती है। ऑन रोड प्राइस की बात करें तो ये आपको आठ लाख पैंतीस हज़ार में ऑन रोड आ जाती है। अब tata tiago nrg की बात करें तो ये आपको सात लाख दस हज़ार में आ जाती है। ऑन रोड प्राइस की बात करें तो ये आपको आठ लाख पंद्रह हज़ार में ऑन रोड आ जाती है। तो यार अगर एक्स शोरूम की बात करें तो चौदह हज़ार का डिफरेंस है। तो यार प्राइसिंग की अगर बात करें ना तो ऑन रोड में लगभग बीस हज़ार का डिफरेंस आने वाला है अगर आप टियागो से पंच में शिफ्ट करेंगे तो थोड़ा सा डिफरेंस आपको मिलेगा। लेकिन देखिए यहाँ पे अपने को एसयूवी वाला लुक मिल रहा है और उधर जो है ना क्रॉस ओवर वाला लुक। तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको कौन सी कार ज़्यादा पसंद है। तो चलिए वीडियो में इतना ही रखते हैं। मुझे लगता है सारी जो डिटेल्स थी मैंने आपको बता दिया, कोशिश किया मैंने जो दोनों कार्स है ना उसके बीच में कंपैरिजन करने की। आपको कैसा लगा ये वीडियो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा और आपकी कौन सी फेवरेट कार है वो भी प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए वीडियो अच्छा लगा हो, कार अच्छी लगी तो प्लीज़ एक लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ और सब्सक्राइब कर देना मेरे चैनल को। Thank you so much. जय हिंद।